पिगना हर्ता श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा नोह अलिया मैने प्रकाश, अब सर्वत्रा देरा ही अदेरा है अत्मूत! वेदों का दिव्य प्रकाश फिर अंदकार में कैसे परिवर्थित हो गया? नहीं भाया, इस अंदकार में आप भी उन्हें नहीं ढून सकेंगे इसलिए अब भीतर जाने का कोई लाब नहीं दुर्गमासुर, ये दोनों महादेपुत्र तो यहां तक भी पहुँच गए हमें कहीं और जाकर चिपना चाहिए हमें कहीं जाने की अवशक्ता नहीं है यदि ये दोनों इस अंदकार में आ भी गए तो अवश इस अंदकार में लुप्त हो जाएंगे क्योंकि इस अंदकार में तो हम जैसे अधरमी और अंदकार ही रह सकते हैं और रही बाद बेदों के नश्ट करने की तो अब तो मेरे पेट की अगनी ही उन्हें पचा कर नश्ट कर देगी भाया उस दुष्ट ने वेदों को निगल लिया है इसलिए अब उनके प्रकाश के स्थान पर अंदकार ही व्यापत है इसलिए हमें कोई अन्य उपाई ढूनना चाहिए किन्तु कैसे गणेश जब वेद अपने स्थान पर लोटेंगे तभी तृदेव तृदेविया देवी देवता पुना प्रकट होंगे और सृष्टी अपनी संतुलित अवस्था में लोटेगी अन्य था कुछी समय में सब कुछ नश्थ हो जाएगा और अब शीग्रे ये धरती भी शेश नहीं रहेगी इसलिए अब और प्रतिक्षा का समय नहीं है हमारे पास हमें इस अंदकार में प्रविश करना ही होगा नहीं भाईया हमें धहर्य धारन कर स्थिर भाव से सोचना चाहिए तभी हम कोई समाधान ढून पाएंगे संपूर्ण स्रिष्टी की लक्षा का भार हम पर है और हमारे पास कोई उपाई ही नहीं अब एक ही उपाई है भाईया माता माता को उनकी योग निद्रा से जागरित करना अब वही अपने वेद माता रूप में इस अंधकार में भी उन असरों और वेदों को ढून सकती है माता को इस प्रकार जागरित करने से वह क्रोधित हो गई तो कहीं कोई नया अनर्थ में हो जाए आप उचित कहते हैं भाईया मा पारवती तो माता की ही अंश है फिर जब उनका क्रोध इतना विक्राल हो सकता है तो माता पराशक्ती के क्रोध का तो अनुमान भी नहीं लगाया जा सकता किन्तु परिस्थिती जब विकट और विक्राल हो तो हमें उचित निर्णय लेकर आगी बढ़ना ही पड़ता है और अभी उचित यही होगा कि हम माता को जागरित करें माता मैं जो करने जा रहा हूँ उसके लिए मुझे ख्शमा कीजिएगा किन्तु मैं विवश हूँ क्योंकि असरों द्वारा वेदों को निगल कर लुप्त करने के कारण संपूर्न स्रिष्टी विनाश के निकट है अब आप ही सब की रक्षा कर सकती है माता माता संकट अब विक्राल रूप ले चुका है और आप में ही इसी रोकने की शमता है इसलिए अपनी योग निद्रा से बाहर आने की कृपा केजिए माता अनुज गणेश माता अपनी योग निद्रा में हमारी पुकार कैसे सुन सकेंगी संतान अपनी माता को पुकारे तो माता उसकी पुकार सुनती ही है वो हमारी पुकार अवश्य सुनेंगी भहिया माता, स्रिष्टी को, आपके पुत्र गणेश को आपकी आवशकता है कृप्या जागरित हो जाए मा आज आपको मेरी पुकार सुननी होगी हम पर, इस स्रिष्टी पर, अपनी ममता और दया का सागर बढ़साना ही होगा ये केवल एक पुत्र की पुकार नहीं है अपितु समस्त संसार की पुकार है जाग जाए माता, जाग जाए आप इतनी कठोर और निर्मम कैसे हो सकती है आपने अपने ममता का आचल क्यों समेट रखा है जिस स्रिष्टी को आपने जन्म दिया है आज उसी स्रिष्टी का अस्तित्व संकट में है माता, आपसे ये अपेक्षा नहीं थी स्रिष्टी मिटने को है और आप योग निद्रा में लीन है उचे थे, मिट जाने दीजिए सब कुछ नश्ट हो जाने दीजिए सब आप इसी प्रकार योग निद्रा में लीन रहना चाहती है तो ऐसे ही रहे ना उठिए, ना बचाए इस स्रिष्टी को मेरे कठोर वचनों के लिए मुझे शमा कर दीजिए माता किन्तु आप ही देखिए ना किस प्रकार सब कुछ नश्ट हो रहा है तुम भी अद्बुद हो गणिश प्रातना, दया और अधिकार सभी युक्तियों का प्रेहोग किया और फिर याशना करने पर लोट आए इस स्रिष्टी पर ऐसा अन्याय मत होने दीजिए माता, अब आप इस स्रिष्टी की रक्षा कर सकती है उठ जाये न, माता, उठिए माता माता, आप अपना हट्ट्याग देजिए न उठिए माता, उठिए न माता, उठिए माता, उठिए माता कृपा कीजिए माता उठिये ना माता उठ जाए माता जाग जाए ना माता कौने? यादे वी सल्व भूते शक्ति रूपे मैं हुमा गणेश संतान को देखकर माता कैसे क्रोधित हो सकती है मुझे एक्षमा कीजिए माता जगत की रक्षा ही तू आपको जगाने के लिए मैंने बहुत कुछ कह दिया किन्तू वो अनिवारियत हमाता इस बार भंडा सुर ने ऐसी योजना बनाई है जिसमें वो स्वया मुलज गया है बंडा सुर ने तो हमें जागरित कर दिया किन्तू उसका भाग्य स्वयम सो गया पर्थम पुझ्य गणेश और सेनापती कार्तिके इस बार हमसे वेद नहीं ले पाएंगे कदाचित इस बार भाग्य हमारा साथ दे रहा है और हमें ही हम तक बाहर नहीं जाएंगे जब तक बाहर श्रस्टी और तुमारे भीतर इन वेदों का विनाश्य नहीं हो जाता और एक बार ये वेद नस्ट हो गए उसके बाद कोई भी हमें श्रती नहीं पुचा सकता कोई प्रम घहम भी नहीं तब हम संसार की आरंब से रचना करेंगे, जिस पर केवल मेरा राज होगा, दुर्गुमा सुर का, हाहा, दुर्गुमा सुर का, हाहा, तुमारा राज क्यों होगा, मैं उस नए संसार का समराड बनूँगा, नहीं, तुम इसके योग्या नहीं हो, मैं बनूँगा समराड, इन वेदों को अपने वीदर पचाने पर तो मैं और भी शक्तिशाली हो जाओंगा। तो तुम क्या चाहते हो कि मैं अपने पल का प्रदशन करू। माता, स्रिष्टी संकट में है, हमें शीग्रती शीग्रवेदों को लोटाना है, अन्य था वो असुर, उन्हें अपने पेट में ही नश्ट कर देगा। अब तो आप ही कोई मार्ग सुझाने की कृपा कीजिए। पुत्र कनेश, भड़ा सुझ, भले अभी सक्रियन ना हो, किन्तो मैं तो अपना वचन नहीं भंग कर सकती। इस युद्वे मैं जो भी करूँगी, तुम्हारे सुझाव से ही करूँगी। मैं तुम्हें वचन देती हूँ, कि जब तक तुम्हारे अस्त्र और उसकी शक्ति के तत्व को समझ कर, सुझाव विग्न हर्ता गणेश मुझे उसका तोड़ नहीं सुझाते। मैं तुम पर अपने किसी भी अस्त्र का प्रहा नहीं करूँगी। क्योंकि माता प्रती दिन दिन के आरंभ में वेद माता आपके चड़नों पर मस्तक रखकर और उस असुर के गहन अंधकार में छिपे होने पर और उसके पेट में वेदों के होने पर भी आप ही उन्हें पुना सक्रिय कर सकती हैं। मैं बनुँगा नहीं स्टस्टी का सम्राथ। तुम नहीं। मैं बनुँगा नया सम्राथ। सम्राथ तो दुर्गुमा सुरही बनेगा। मैं बनुँगा। इसके भीतर से ही प्रकाश निकल रहा है मैं कहता हूँ आगे मन पुड़ो रुको मैं तुम्हें रोख सकता हूँ रुको अनर्थ अनर्थ हो ले जा रहा था मुझसे मुझे शमा करें माता मैं ये कैसा अपराग करने जा रहा था मैंने कहा है गरीब रुक जाओ रुको है गरीब मैंने कहा रुको मैं तुम्हें चाने नहीं दूगा मैं तुम्हारा अदिश मरने को बात नहीं हो मुझे अपनी भूल सुधर नहीं हुई वेदों की शक्ती से हैग्रीव में भक्ति उत्पन्न हुई है जब तक ये वेद उसके भीतर रहेंगे तब तक वो धर्म के मार्द उपर चलेगा और वेदों की बाहर आते ही उस पर आशुरी प्रवरत्ती चाजाएगी मुझे इस अंदिकार के सागर से बाहर जाने के पहले रोकना होगा वहाँ ये सुरक्षित नहीं है रुक जाओ! मैंने कहा रुक जाओ! अब और आगे बड़ी, तो इसका घातक प्रेडाम होगा ये क्या? इसको रोकने के परियास में मैं स्वयम अंदिकार के सागर से बाहर आ गया अब जब वो दोनों असुर अंदिकार से बाहर आ गए तो अब आगे क्या करना है गनीश? माता, वेदों को उनसे मुक्त कराना है रुको! वेदों को भाहर मत आने दो! रुको! ऐसा अनरत कता भी मत करना! बुक्त! रुक्त! देवी गायत्री इन वेदों की शोफा आपके ही पास है तत्सवितुल्वरेन्यम् भर्गोदेवस्यधीमही धियोयोनाः प्रचोदयात् ओंभूर्भुवस्वाहा तत्सवितुल्वरेन्यम् भर्गोदेवस्यधीमही धियोयोनाः प्रचोदयात् ओम् भूर्भु अस्वाहा तत्सव तुर्वरेन्यम् देवी, ये तो वही देवी है कहीं ये हमारे अंत का संकेत तो नहीं कनेश, अब हमें क्या करना है माता, हैग्रीव का अंततो प्रबू हैग्रीव की द्वारा ही हो सकता है और दुर्गमा सुर का संहार, माता ललिता के विशालाक्शी रूप की द्वारा हुआ था प्रणाम प्रभू है ग्रीव प्रणाम प्रभू है ग्रीव प्रणाम माता देवी विशालाक्शी कल्यान यह देवी हट्चा मेरे मार्क से इस बार मेरा अंतने ही कसो कोगे तूम गड्या घर्क से आस थालन पार घरो भर्भू भर्राम प्रिक विस का स्वतल्दा? ढ्तेरा? प्रिक विस बार्णान प्रिक ह? प्रिक हो align प्रिक हो align आपके वास के वाया आपके वाया आपके भी आपके वाया मता! मिशेशिति दंक को तुंबी निचूरी को तुंबी निचूरी करते जय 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 है महिशासो रमर्ते निरंग्यका बर्ते निशेरस ते लिगार्ते स्री माता ललिता की जय स्री माता ललिता की माता विशालाक्षी की माता विशालाक्षी की इन तोनों असुरों का भी संघार हो गया, किन्तु बैस सुरक्षित हूँ. अब मैं इस देवी सेना के नौश के लिए संपोर्ण शक्ति से गहार करूगा। आपसी मतभेद से अविश्वास का जन्म होता है और अपनों पर अविश्वास पराजय की पहली सीड़ी है।